Hello students, welcome to our channel LearningNotebook. आज इस वीडियो में हम Class 5 science का chapter Earth, Sun and Moon करेंगे। इस चैप्टर का हर एक कंसेप्ट हम बहुत ही अच्छे से डिटेल में समझेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। हम LearningNotebook चैनल पर Class 5 science का पूरा सिलेबस कवर कर रहे हैं, तो इस वीडियो को तो देखें ही, साथ-साथ हमारे चैनल LearningNotebook को अभी सब्सक्राइब करें। और हाँ, एक और बात, इस वीडियो को देखने के बाद इस चैप्टर के लिए आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। So let's see what all topics we are going to cover today in this video. सबसे पहला टॉपिक होगा Eclipse. उसके अंडर हम Solar Eclipse और Lunar Eclipse सीखेंगे। Then we will talk about satellite, moon and its phases, और आखिरी में मैं आपके साथ सॉल्व करूंगी कुछ इंपॉर्टेंट Questions इस चैप्टर के। So let's start with our first topic, Eclipse. The sun is the main source of light, and when the moon or the earth comes in the way of this light, a shadow is cast. This shadow is known as eclipse. तो स्टूडेंट्स, सन जो है वो मेन सोर्स है हमारे लाइट का। हमारे को जो रोशनी मिलती है वो सन से ही मिलती है। और जब Moon और अर्थ, Moon या अर्थ उसके बीच में आ जाते हैं, उस लाइट के बीच में आ जाते हैं, तो एक शेडो बनती है। इस शेडो को कहा जाता है Eclipse. तो ये Eclipse कैसे होता है वो समझते हैं। The earth revolves around the sun in a fixed path called the orbit. The moon orbits around the earth. जो अर्थ है वो सन के आसपास घूमती रहती है, रिवॉल्व करती है सन के अराउंड, और वो जिस पाथ पर घूमती है उस पाथ को कहा जाता है ऑर्बिट। और जो Moon होता है वो अर्थ के अराउंड रिवॉल्व होता है। Okay, therefore while moving the earth, sun and the moon cast shadows on each other. तो ये सब घूमते हुए एक दूसरे के ऊपर शेडोज कास्ट करते हैं और इन शेडोज को कहा जाता है Eclipse.
अब इस वीडियो से स्टूडेंट्स आपको ये बात अच्छे से समझ आ जाएगी। देखिए, जैसे मैंने आपको बताया, जो अर्थ है वो सन के अराउंड अपने ऑर्बिट में ऐसे घूमती रहती है और साथ ही साथ जो Moon है वो अर्थ के अराउंड घूमता रहता है ऐसे। तो अर्थ सन के अराउंड घूम रही है और Moon अर्थ के अराउंड घूमता रहता है। तो इस तरह से घूमते घूमते जब Moon सन और अर्थ के बीच में आ जाता है तो जो Moon की शेडो होती है वो सन को ऐसे कवर कर लेती है ऐसे, और ये कहलाता है Eclipse. ये कौन सा Eclipse होता है? ये होता है solar eclipse. So when the sun is hidden in a shadow, we call it the solar eclipse. तो इस तरह से जब सन शेडो में छुप जाता है तो उसे कहा जाता है Solar Eclipse. तो स्टूडेंट्स ध्यान रखिए, Solar Eclipse में सन छिपता है, सन के ऊपर शेडो आ जाती है। अब दूसरे टाइप का Eclipse होता है Lunar Eclipse. इसमें क्या होता है? When the moon is covered by a shadow, it is called the lunar eclipse. अब Lunar Eclipse में Moon कवर होता है शेडो से, उसे कहते हैं Lunar Eclipse. इसे याद रखने का तरीका है, ये देखिए, सोलर मतलब सन, तो Solar Eclipse में कौन छिपता है? सन। इसी तरह से लूनर मतलब Moon, और Lunar Eclipse में कौन छिपता है? Moon. तो आप ऐसे ही नहीं याद रख सकते हैं। और Solar Eclipse को हिंदी में क्या कहते हैं? इसे कहते हैं सूर्य ग्रहण। And lunar eclipse is known as चंद्र ग्रहण। So students, let's first understand solar eclipse in detail. तो जैसे अभी हमने सीखा, when the moon covers the face of the sun, we call it as solar eclipse. जब Moon सन का फेस कवर कर लेता है तो उसे कहते हैं Solar Eclipse. आइए इसे मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे होता है। ये देखिए, ये सपोज करिए कि जहां से आप देख रहे हैं वो अर्थ है और सामने ये सन है। अब सन के ऊपर धीरे-धीरे ये Moon आ गया है, Moon ने सन को कवर कर लिया है, तो वो एक शेडो कास्ट हो रही है और इसकी वजह से हुआ है ये Eclipse, जिसे कहते हैं solar eclipse. So when moon covers the face of the sun, it is known as solar eclipse.
ये देखिए ऐसे होता है। अब इसी Solar Eclipse को मैं आपको डायग्राम के थ्रू भी समझाती हूँ। ये देखिए, ये है सन, ये है अर्थ जो सन के आसपास रिवॉल्व हो रही है, और फिर आ जाता है Moon. Moon भी रिवॉल्व हो रहा है पर वो अर्थ के आसपास रिवॉल्व होता है। अब जब Moon इन दोनों के बीच में आ गया है तो एक शेडो कास्ट हुई ऐसे, ये शेडो कास्ट हुई। अब Moon ने जो सन की लाइट है वो इतने पोर्शन पे रोक दी है, अर्थ के इतने पोर्शन पे सन की लाइट नहीं आ पा रही है, तो यहाँ पे अर्थ पर हो गया है अंधेरा। स्टूडेंट्स एक बात समझिए कि जो Solar Eclipse होता है वो अर्थ के पूरे पोर्शन पर नहीं होगा, सारी अर्थ पे डार्कनेस नहीं हो जाती है Solar Eclipse से, सिर्फ उसी एरिया पर डार्कनेस होती है जहां पे सन की लाइट नहीं पहुंच पा रही है। Okay, now next point is the moon's shadow on the sun during a solar eclipse can be divided into two portions. तो ये जो शेडो है Moon की, ये दो पोर्शंस में डिवाइड हो रही है इस टाइम। Solar Eclipse के टाइम पे जो Moon की शेडो है सन पर, वो दो पोर्शंस में डिवाइड होती है। कौन कौन से हैं वो दो पोर्शंस? देखिए, ये डार्क वाला होता है अम्ब्रा, इस शेडो को कहते हैं अम्ब्रा, ये पोर्शन है अम्ब्रा। और जो ये लाइट, ये जो येलो कलर का लाइट शेडो है, इसे कहते हैं पेनम्ब्रा। अब इन्हें समझते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये जो अम्ब्रा पोर्शन है इसमें जो सन की लाइट है वो बिल्कुल भी अर्थ पर नहीं पहुंच पा रही है। यहाँ पे इस पोर्शन में टोटल डार्कनेस होती है। हमारा जो स्काई होता है वो डार्क हो जाता है क्योंकि सन की लाइट ब्लॉक हो रही है Moon से। तो इस पोर्शन को कहते हैं अम्ब्रा। अब पेनम्ब्रा में क्या होता है? इस पोर्शन में Moon सन के सामने तो है बट उसको टोटली कवर नहीं कर रहा इस पोर्शन में, यानी थोड़ी लाइट सन की अर्थ तक पहुंच रही है। तो यहाँ पे याद रखने की बात यह है कि अम्ब्रा में, अम्ब्रा पोर्शन में टोटल डार्कनेस हो जाती है, पर पेनम्ब्रा में टोटली डार्क नहीं होता है। ओके, तो ये था solar eclipse. Next let's talk about lunar eclipse.
When the earth comes in between the sun and the moon, its shadow blocks the face of the moon. This is known as the lunar eclipse. तो अब Lunar Eclipse में क्या होता है? इसमें अर्थ बीच में आ जाती है सन और Moon के, और अर्थ शेडो कास्ट करती है Moon पर। इसे कहा जाता है Lunar Eclipse. लूनर यानी क्या बताया था मैंने? Moon. So lunar eclipse involves moon. Okay, moon के ऊपर शेडो बनती है। अब इसी चीज को हम एक डायग्राम के थ्रू भी समझ लेते हैं। ये है सन, ये है अर्थ और ये है Moon. तो अर्थ जो है अब सन और Moon के बीच में आ गई। अब जब सन की लाइट अर्थ पर पड़ी तो अर्थ ने वो लाइट ब्लॉक कर ली और एक शेडो कास्ट हुई Moon पर, जिससे Lunar Eclipse हुआ। Okay, and remember that lunar eclipse it occurs only on a full moon day. जो Lunar Eclipse होता है वो सिर्फ फुल Moon, जब पूरा चंद्रमा जिसको हम पूर्णिमा भी कहते हैं, उसी दिन पर ही होता है। और जैसे कि हमने Solar Eclipse में पढ़ा था, Lunar Eclipse में भी दो शेडोज होती हैं। The inner shadow is known as umbra and the outer shadow is known as penumbra. जैसे कि यहाँ पे ये जो इनर शेडो है, ये जो ब्लैक पोर्शन है, ये शेडो कहलाती है अम्ब्रा, ये पोर्शन अम्ब्रा कहलाता है। और जो ये लाइट, ये जो आपको ये दिख रहा है द लाइट येलो कलर का पोर्शन, ये, ये कहलाता है पेनम्ब्रा। ऊपर नीचे ये दोनों ही लाइट पोर्शंस हैं, इन्हें कहते हैं penumbra. Now our next topic is satellite. So what are satellites? Satellites are the objects that revolve around the planet. तो सैटेलाइट्स वो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो प्लैनेट के अराउंड घूमते हैं। जैसे कि आप इधर ये देख रहे हैं, ये भी एक satellite है। ओके, और सैटेलाइट्स दो टाइप्स की होती हैं, एक होती है नेचुरल satellite और एक होती है आर्टिफिशियल satellite. तो यहाँ पे आप जो satellite देख रहे हैं ये आर्टिफिशियल satellite है, ये मैन मेड satellite है। तो नेचुरल satellite कौन सी होती है? नेचुरल satellite मतलब जो अपने आप बनी हुई है, नेचर ने बनाई हुई है, उसमें हमारे ह्यूमन बीइंग का कोई रोल नहीं है। तो ऐसा एक एग्जाम्पल है moon. Moon is an example of natural satellite.
Now what are artificial satellites? Artificial satellite is a machine that is launched into space and it orbits around a body in space. तो जो आर्टिफिशियल satellite होती हैं वो ऐसी मशीन्स हैं, मैन मेड मशीन हैं जिनको स्पेस में भेजा गया है और वो किसी भी प्लैनेट, किसी भी बॉडी के आसपास घूमती रहती हैं। इनके एग्जाम्पल्स क्या हैं? Hubble space telescope and International Space Station. ये दो टाइप की आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स का यूज क्या है, तो वो मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स यूज करी जाती हैं टू प्रिडिक्ट वेदर। वेदर की फोरकास्टिंग में आर्टिफिशियल satellite काफ़ी, अ, हेल्प करती हैं। दूसरा इसका एक बहुत बड़ा यूज होता है to establish communication networks like television signals, mobile connections, radio signals. तो ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स के। Next let's learn about moon and its phases. The revolution of the moon around the earth causes different amount of the moon's face to be lit up by the sun, depending on the position of the moon. This is why the moon appears to change shape. These changing shapes of the moon that we see every night are called phases of the moon. Students, I'm sure आप moon जब देखते हैं तो आपने ये बात ज़रूर नोटिस करी होगी कि हर रात उसकी एक अलग शेप होती है moon की। तो ये जो चेंजिंग शेप होती है moon की, इसे कहते हैं phases ऑफ द moon. पर ऐसा क्यों होता है? क्यों moon की शेप चेंज होती है रोज रोज? ये इसलिए होता है क्योंकि moon जो अर्थ के आसपास रिवॉल्व हो रहा है, ऐसे जो घूमता रहता है अर्थ के आसपास, तो जब सनलाइट उस पर पड़ती है तो moon का कुछ कुछ पोर्शन रोशन होता रहता है सन की लाइट से। अब वो कितना पोर्शन रोशन हो रहा है सन की लाइट से, वो डिपेंड करता है moon की पोजीशन पर, वो अर्थ के और सन के किस तरफ है उस पे डिपेंड करता है कि moon का कितना पोर्शन रोशन हो रहा है सन की लाइट से। आइए अब इसको मैं आपको डिटेल में समझाती हूँ। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स अब हम सीखेंगे different phases of moon. Okay, तो पहला फेज moon का है न्यू moon.
अब यहाँ पे देखिए, ये न्यू Moon है पहला फेज। अब इसमें क्या होता है, हम कहाँ पर हैं? हम यहाँ अर्थ पर हैं। ओके, तो जब हम अर्थ पे हैं तो हमें Moon की वो साइड दिख रही है जहाँ पे सनलाइट नहीं गिर रही है। ओके, ये साइड, ये साइड पे सनलाइट नहीं गिर रही है, तो इसलिए हमें अर्थ पर उस टाइम पे Moon नहीं दिखाई देता, इसलिए कहा जाता है ये न्यू Moon. इस टाइम Moon नहीं विजिबल है हमें अर्थ से। Now second phase of moon is waxing crescent moon. अब जब Moon और मूव हुआ आगे, तो अब इस फेज में वो पहुँचता है जहाँ पे हमें थोड़ा Moon दिखाई देना शुरू हो जाता है। ऐसा लगता है जैसे Moon ग्रो होना शुरू हो गया हो। इस फेज को कहते हैं वैक्सिंग क्रिसेंट Moon. ये क्रिसेंट शेप अब हमें थोड़ा-थोड़ा दिखाई देना शुरू हो गया है। Next phase of moon is waxing half moon. अब जब Moon और आगे रिवॉल्व हुआ तो अब हमें उसका हाफ Moon दिखाई दे रहा है, हमें उसका आधा पोर्शन दिखाई देना शुरू हो गया है। इसे कहा जाता है वैक्सिंग हाफ Moon. अब फोर्थ फेज क्या है Moon का? वो है वैक्सिंग गिबियस Moon. अब इस फेज में students we can see most of the moon. ये देखिए यहाँ पे अब जैसे जैसे Moon रोटेट हुआ तो अब उसका ज्यादा पोर्शन सन की रोशनी से लिट अप हो गया है। So we can see most of the moon here. It is known as waxing gibbous moon. अब फिफ्थ फेज है Moon की full moon. In this phase when we can see the entire face of the moon. देखिए यहाँ पे अब सारा Moon विजिबल हो गया है, ये फुल Moon कहलाता है। अब स्टूडेंट्स, अब यहाँ तक Moon हमें ग्रो होते हुए दिखाई दे रहा था, राइट? पहले नहीं था विजिबल, थोड़ा विजिबल हुआ, फिर आधा विजिबल हुआ, फिर उससे ज्यादा विजिबल हुआ, फिर पूरा विजिबल हुआ। अब जो नेक्स्ट phases हैं Moon की, उसमें हमें Moon घटता हुआ दिखाई देगा। ऐसा लगता है जैसे Moon कम होता जा रहा है। तो उस फेज को कहते हैं वेनिंग फेज। अभी तक वैक्सिंग फेज थी ये, जब Moon बन रहा था, ग्रो हो रहा था। अब जो बाकी की तीनों phases हैं उन्हें कहा जाता है वेनिंग फेज। तो सिक्स्थ फेज है वेनिंग गिबियस Moon. इस फेज में अब Moon थोड़ा-थोड़ा घटना शुरू हो गया है, यानी जो फुल Moon से जब यहाँ पे आया तो अब हमें Moon का थोड़ा पोर्शन कम दिखाई दे रहा है। देखिए ये पोर्शन अब इतना ये डार्क हो गया है, इसे कहते हैं वेनिंग गिबियस Moon.
नेक्स्ट फेज होती है वेनिंग हाफ मून। इस फेज में अब हम सिर्फ हाफ मून देख सकते हैं। ओके, और लास्ट फेज होती है ये वेनिंग क्रिसेंट मून। जैसे वैक्सिंग क्रिसेंट मून था, अब यहाँ पे है वेनिंग क्रिसेंट मून। ये क्रिसेंट शेप का मून दिखाई देता है, पर ये घट रहा है मून अब। और इसके नेक्स्ट होगा न्यू मून। फिर से वही सारी साइकिल शुरू हो जाएगी, वही सारे phases आने शुरू हो जाते हैं। ओके, तो ये है 8 phases of moon. तो अब मेरे को पक्का यकीन है आपको समझ में आ गया होगा कि आपको मून की अलग-अलग शेप क्यों दिखाई देती है। Now let's move to our last topic, important questions. अब स्टूडेंट्स, हमने सारा ये चैप्टर समझ लिया है, तो आइए इस पे कुछ इंपॉर्टेंट Questions करते हैं। पहला क्वेश्चन है, the earth and other planets move around the sun in a fixed path called dash. तो जो अर्थ और दूसरे प्लैनेट्स हैं, जब सन के आसपास रिवॉल्व होते हैं तो वो एक फिक्स्ड पाथ पर रिवॉल्व होते हैं। उस पाथ को क्या कहते हैं? Yes, orbit. Next question, dash of the moon and earth are called eclipse. क्या आंसर है इसका? Is it pictures, shadows, videos और none of these? Yes, answer is shadows. Shadows of the moon and earth are called eclipses. Question 3. Solar eclipse causes the sky to go dark because the sunlight gets blocked by, is it Earth, Mars, Moon or Venus? Tell me, अभी हमने Eclipse समझा है Solar Eclipse में, इसमें सन की लाइट क्यों ब्लॉक हो जाती है, किससे ब्लॉक हो जाती है? यस, मून से ब्लॉक हो जाती है। Question number 4, in a lunar eclipse the dash is darker than the dash. Lunar eclipse में क्या पेनम्ब्रा डार्कर होती है या अम्ब्रा डार्कर होती है? Yes, umbra is darker than the penumbra. Question 5, the moon is Earth's natural dash. Is it satellite, planet, comet or star? It is natural satellite. And the last one is, the changing shapes of the moon are called dash.
Answer is this D, phases. Changing shapes of the moon are called phases. So students, ये हमारे चैप्टर का एंड है। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये पूरा चैप्टर अच्छे से समझ आ गया है। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल LearningNotebook को अभी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. See in the next video. Bye bye.